आज हम बनाएंगे kadhi pakora की रेसिपी। अगर आप दाल खा के हो गई हैं बोर तो इस तरीके से बनाइए कढ़ी पकौड़ा, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी और बहुत जल्दी बन भी जाती है कढ़ी पकौड़ा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे पकौड़े। तो उसके लिए हमने यहाँ पर लिया है चने की दाल। इसे हमने धोकर साफ़ कर लिया था। इसे हमने भिगा लिया है दो से तीन घंटे के लिए। ये अच्छी तरह से फूल चुका है। तो इसका हम एक तो पेस्ट बनाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर बेसन का भी यूज कर सकती हैं, लेकिन चने की दाल से हमारा जो कढ़ी पकौड़ा है बहुत ही अच्छा बनता है। इसमें डालें थोड़ा थोड़ा सा पानी, यहीं पर डाल देंगे एक चम्मच जीरा। इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पर दाल को हमने पीस लिया है अच्छी तरह से। उसी दाल में हम डालेंगे दो से तीन कटा हुआ प्याज, दो हरी मिर्च, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। इन सबको अच्छी तरह से हाथों से फेंटेंगे। इसे मिलाने के बाद इसका पकौड़ा हम बनाएंगे। तो देख सकते हैं इसे हमने फेंट लिया अच्छी तरह से। अब इसका पकौड़ा हम बनाते हैं। तो छोटे-छोटे आकार में इसका पकौड़ा हम बनाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं पकौड़े का कलर कुछ चेंज हो गया, इसे पलट लेते हैं दोनों तरफ से। तो यहाँ पर पकौड़ा हमारा अच्छी तरह से तल चुका है, इसे निकाल लेते हैं। तो इसी तरह सारे पकौड़े को हम तल लेंगे। अब चलिए कढ़ी बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने डाल दिया है दो से तीन चम्मच सरसों का तेल। उसी में डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च। जीरा तड़कने के बाद इसमें डालेंगे हम पानी। तो पानी आप आवश्यकता के अनुसार डाल सकती हैं। तो मैंने यहाँ पर दो कटोरी पानी लिया हुआ है। पानी में अच्छी तरह से उबाल आने के बाद इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो मैंने यहाँ पर ले लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छी तरह से पानी से घोल बना लेते हैं। तो मसाले को हम पानी में ही डालेंगे ताकि हमारे मसाले जो अच्छी तरह से पक जाएं, कच्चा पानी इसमें ना रहे। तो इसमें एक उबाल आने देते हैं। तो चलिए बेसन का घोल हम तैयार करते हैं। तो मैंने जो दाल पीस कर रखा हुआ था उसको निकाल लेते हैं कटोरी में। उसमें थोड़ा सा डाल देंगे पानी। इसका पतला सा हमें पेस्ट बनाना है, बिल्कुल इस तरह का।
तो यहाँ देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुकी है। यहीं पर हम डाल देंगे पीसी हुई दाल को। इसे लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे, इसे बीच में छोड़ेंगे नहीं, तो न कि हमारे दाल में जो रोड़े पड़ जाते हैं। तो इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे हम। तो इसी इसी तरह चलाना है। इसे हम 20 से 25 मिनट के लिए पकाएंगे। तो मैंने धीमी आंच पे इसे पका लिया अच्छी तरह से। इसमें देख सकते हैं उबाल आ चुका है। तो अभी यहाँ इसमें दाना जो है नहीं पड़ा हुआ है। इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं 10 मिनट इसे पकाया है अच्छी तरह से। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसमें दाना पड़ चुका है। तो कढ़ी का जो स्पेशल जो होता है इसमें दाना पड़ने के बाद ही आता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दाना अच्छी तरह से पड़ चुका है, यानी कढ़ी हमारी तैयार हो गई है। इसी में डालते हैं पकौड़े को। इन सबको अच्छी तरह से मिलाकर हम और पाँच मिनट के लिए पका लेते हैं। अब इसी में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पर अब ध्यान रखना है, नमक हम अंत में ही डालते हैं, नहीं तो हमारी जो कढ़ी है फट जाता है। तो अच्छी तरह से कढ़ी बनने के बाद इसमें नमक डालेंगे तो हमारा कढ़ी जो है बन कर रेडी हो चुका है। अब चलिए इसे निकाल लेते हैं। तो अब देख सकते हैं कितना अच्छा कढ़ी हमारा बना हुआ है, kadhi pakoda. वैसे तो ये पकौड़े कढ़ी होती है बहुत ही टेस्टी बनता है अपने आप में ही, लेकिन अगर इसमें आप ऊपर से तड़का लगा दें तो बहुत ही टेस्टी हो जाता है। तो अगर दोस्तों आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।